21.2 बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ।
बच्चों, जब हम वैश्वीकरण की बात करते हैं तो बहुराष्ट्रीय कंपनियों के बारे में जान लेना भी ज़रूरी होता है। आप अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक उपकरण का प्रयोग करते होंगे। आप TV, fridge, washing machine, AC और हाँ, मोबाइल का प्रयोग तो आप ज़रूर करते होंगे। तो इनमें से कई ऐसे उपकरण बनते तो हमारे देश में हैं, लेकिन इसके बहुत सारे स्पेयर पार्ट्स हम दूसरे देशों से आयात करते हैं। ठीक उसी तरह आप सड़कों पे बहुत सारी गाड़ियों को देखते होंगे। इनमें से कई गाड़ियां तो विदेशों की बनी होती है, लेकिन कई गाड़ियां भारत में ही बनती है। फिर भी उनके बहुत से स्पेयर पार्ट्स हम विदेशों से मंगवाते हैं, यानी आयात करते हैं। हमारे देश की सुरक्षा व्यवस्था में लगे बहुत से युद्धक विमान, इनके भी बहुत से उपकरण हम विदेशों से आयात करते हैं। बच्चों, ऑनलाइन शॉपिंग के बारे में भी आपने सुना होगा और आप ऑनलाइन शॉपिंग करते भी होंगे। आपने अपने मोबाइल में अमेजॉन, फ्लिपकार्ट जैसे कई ऑनलाइन शॉपिंग के ऐप डाउनलोड किए होंगे। उसी तरह फूड सर्विस देने वाली कंपनियां जैसे जोमेटो, स्विगी, इनके बारे में भी आप जानते होंगे। ये सारी कंपनियां किसी भी प्रकार का उत्पाद बनाती नहीं हैं, केवल उनकी मार्केटिंग करती हैं। और ये ऐसी कंपनियां हैं जिनका व्यापार एक देश तक सीमित ना होके कई देशों में फैला हुआ है। इसलिए ये कंपनियां मल्टीनेशनल यानी कि बहुराष्ट्रीय कंपनियां कहलाती हैं।
बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ एमएनसी मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन ऐसी कंपनियाँ होती हैं जो एक देश से अधिक देशों में वस्तुओं के उत्पादन पर नियंत्रण तथा स्वामित्व रखती हैं। इनके द्वारा उत्पादन के लिए कच्चे माल की तलाश पूरे विश्व में की जाती है तथा प्राप्त उत्पाद की विश्व स्तर पर बिक्री की जाती है। प्रायः बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ उन देशों में अपनी इकाइयाँ लगाने को प्राथमिकता देती है जहाँ उन्हें कच्चा माल आसानी से उपलब्ध हो जाता है तथा सस्ती दरों पर प्रशिक्षित व अप्रशिक्षित श्रमिक उपलब्ध हो जाते हैं। अपनी इकाई लगाने के पूर्व ये कंपनियाँ सरकारी नीतियों पर भी नज़र रखती हैं। जिन देशों की सरकारी नीतियाँ लचीली होती हैं तथा करों की दर कम होती है, वहाँ इकाइयाँ लगाने इन कंपनियों द्वारा प्राथमिकता दी जाती है। ये कंपनियाँ चाहती हैं कि सर, सरकारी नीतियाँ उनके निर्णयों के अनुकूल हों। बहुराष्ट्रीय कंपनियों के पास विशाल पूंजी होती है। जब भी ये किसी देश में पूंजी निवेश करते हैं तो अपने साथ नवीन तकनीक भी लाते हैं। इन तकनीकों की मदद से उनकी उत्पादन शक्ति बहुत अधिक होती है और वे वस्तुओं के नवीनतम मॉडल बाजार में प्रस्तुत करते हैं। अपने उत्पादों की गुणवत्ता और छवि को लेकर उनमें एक सजगता दिखाई देती है।
कई बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ स्थानीय कंपनियों को अधिग्रहित कर उत्पादन गतिविधियों का प्रसार करती हैं। कुछ अन्य क्षेत्रों में बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ छोटे छोटे उत्पादों की मदद भी लेती हैं, जैसे कपड़े, जूते, खेल सामग्री तथा खिलौने आदि के उत्पादन का काम छोटे उत्पादकों को दे दिया जाता है तथा निर्मित वस्तुएँ उनसे खरीदकर अपने ब्रांड से बाज़ार में बेच दिया जाता है। बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा कभी कभी स्थानीय कंपनी के संयुक्त उपक्रम भी चलाए जाते हैं। जैसे उन्नीस सौ पंचानवे में अमेरिकी कंपनी फोर्ड मोटर के द्वारा भारतीय कंपनी महिंद्रा के साथ संयुक्त उपक्रम चलाकर कारों का उत्पादन करने लगी है। ये कारें न केवल भारत में बिकती हैं, बल्कि दूसरे देशों में भी इनका निर्यात किया जाता है।